हमारे नभी पाग मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم ने हमें पहले से बताया है अपनी तमाम उम्मत को अगा किया है इसमें से सबसे बड़ा साइन क्या है इमाम मैधी का आना और ये वख जब आएगा इमाम मैधी का तो कयामत बहुत नस्दिक होगी बहुत नस्दिक आखिर इमाम मेधी कौन होंगे वो क्या करेंगे जब दुनिया में आएंगे असलाम वलेकुम दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कियामत बहुत जादा नस्दीक है कयामत कितनी सारी निसाने पूरी हो चुकी है और कितनी सारी निसाने बाकी है और इमाम महिदी कौन है कब आएंगे तो सब जानेंगे इस वीडियो में बस आप लोग वीडियो पर बने रहे हैं चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हमें यकीन है कयामत पे दे अव जज्जमेंट मगर कयामत आने से पहले हमारे नजदी आखिर ऐसा क्या होगा जिससे हमें पता लग सके कयामत बहुत ही नजदी है तो हमारे नभी पाग मुहम्मद صلی اللہ علाही। ने हमें पहले से बताया है अपनी तमाम उम्मत को अगा किया है इसमें से सबसे बड़ा साइन क्या है इमाम मैधी का आना और ये वक्त जब आएगा इमाम मैधी का तो कयामत बहुत नस्दिक होगी बहुत नस्दिक आखिर इमाम मैधी कौन होगे वो क्या करेंगे जब दुनिया में आएगे इसके बारे में हमारे नभी ने बताया है वो आखरी वक जब तक नहीं आएगा जब तक इमाम मैधी ना आजाए और जब इमाम मैधी आएगे तो वो पूरी दुनिया को इनसाफ से भड़ देंगे और हर जगह इनसाफ होगा झृल्म खतम हो जाएगा तो उनका नाम कुछ ऐसा होगा मुहम्मद इबन अब्दुल्ला और वो एले बैद से होंगे हमारे नभी के खांदान से होंगे उनके आफस्प्रिंग से होंगे और वो किन से होंगे हजरत फातिमा रजी अल्ला ताला अनू और हजरत अली रजियल्ला ताला नूँ वो हजरत हसन के आफस्प्रिंग से होंगे ऐसा हमारे नभी ने बताया है और जब इमाम महधी आएंगे तो वो खुद अपने आपको जाहिर नहीं करेंगे वो एक knowledgeable शक्सियात होंगे उनमें वो qualities होगी जिससे लोग कहेंगे कि आप ही इमाम महधी हो और हमारे नभी पाक ने फरमाया है अल्ला इमाम महधी को एक ही रात में तयार कर देगा overnight उनमें सब qualities आ जाएगी और फिर वो तमाम मुसल्मानों के लीडर होंगे और इस दुनिया को इंसाफ से भड़ देंगे और इंसाफ कैसा होगा हमारे नभी पाक मुहमद सल्लेला हुले वसल्म के शरियत के मुताबिक होगा और बहुत सी जंग लड़ी जाएगी और इमाम महधी मश्रिक यानी इस साइड साहीगी जैसा कि हमारे नभी ने फरमाया कि उनके साथ मश्रिक से एक लश्कर आएगा जो उनका सपोर्ट करेगा और अभी लोग बोलते हैं महधी इराक में हैं एक गुफा में हैं हजार साल से उधर ही है लोग ये सब गलत बोल रहे ये सब लोग कुरान और सुनना के अगेंस जाते हैं कुछ भी कह देते और मेजर साइन क्या है जब इमाम महधी का जहूर एकदम सामने होगा जैसे अर्थकोएक्स आ जाना जैसे अभी तो रिसेंट एर्थ में बहुत से अर्थकोएक्स आए है टर्की में जो अर्थकोएक्स आया है उससे आप अंदासा लगा लो कितना बड़ा अर्थकोएक्स था और ये टाइम बहुत करीब है आने वली साल में अर्थकोएक्स की तादाद बढ़ जाएगी और बहुत जादा अर्थकोएक्स आएगे बहुत जादा फिर टाइम आ जाएगा दज्जाल के बाहर आनेगा अब ये हमें कैसे पता चलेगा दज्जाल बाहर आने वादा देखो जब तमाम मुसल्मान जब इमाम महिदी के साथ होंगे तो वो सब मुसल्मान अल शम्स आएंगे मतलब सीरिया पलेस्तिन बैतल मुकदस आएंगे और फिर वहाँ ईसा अले सलाम का जूर होगा वो आस्मानों से नीचे उतरेंगे और जब सब मुसल्मान देखेंगे ईसा अले सलाम नीचे आ रहे हैं आस्मानों से तो सब नमास के लिए तयार हो जाएंगे फिर सब बोलेंगे ईसा अले सलाम को नमास पढ़ाने लेकिन वो मना कर देंगे सोचो ईसा अले सलाम भी मना कर देंगे तो कौन नमास पढ़ाएगा तो ईसा अले सलाम इमाम महदी को आगे करेंगे और इमाम महिदी पूरी मुस्लिम उम्मा को नमाज पढ़ाएंगे और जब इसा लिए सलम नीचे आएंगे तो वो इंजील को नाफिस नहीं करेंगे वो कुरान को नाफिस करने आएंगे और कुरान को फॉलो करेंगे और इसा अले सलम हमारे प्यारे नभी मुहम्मद सलियलाहु अले सलम के फॉलोवर होंगे और फिर वो टाइम पर जब इमाम महदी का दौर होगा तब तमाम मुसल्मानों की जिंदगी बदल जाएगी और फिर अल्ला अज़व जल अपनी रहमत और बरकत से तमाम मुसल्मानों के लिए अल्ला अस्मानों को होगम देंगे नीचे आ और बारिश बरसा और फिर अल्ला हुकुम देगे अर्थ से, दुनिया से, जमीन से, कि अपने fruits और vegetation, मतलब जो फल है और सबजिया हैं, तमाम चीजों को बाहर निकालो, जमीन को बोलेंगे, तो फिर वो time आएगा कि किसी मुसल्मान को कोई चीज की जरुवत नहीं होगी, सब को बराबर दौलत मिलेगी, और सबको बहुत तरकी मिलेगी, इमाम महदी के हुकूमत में, और फिर इमाम महदी की हुकूमत साथ से आठ साल की होगी, जैसा हमारे नभी पाक ने फरमाया, और फिर इमाम महदी अपने followers के साथ मक्का शरीफ पहुचेंगे, और जब इमाम महदी मक्का पहुचे कोगा क्या आप तैयार हो दोस्तों इस वीडियों को अपने भाईयों में शेर जरूर कर ये मिलते हैं से अच्छे सी वीडियों साथ अन्ला हापीश